Good morning friends, MPS motivators में आपका स्वागत है। आज हम ईवीएस में वायु की परतें एक टॉपिक है जिसको कि लेकर आए हैं। वायुमंडल क्या होता है? हमारा पृथ्वी जो है वो चारों ओर से वायु से घिरा है, जिसको वायुमंडल कहते हैं। वायुमंडल जो है वो 1600 किलोमीटर तक फैला हुआ है। वायुमंडल की पांच परतें होती है जो निम्न प्रकार है। पहला होता है क्षोभ मंडल, दूसरा संताप मंडल, तीसरा मध्य मंडल, चौथा बाह्य मंडल या आयन मंडल और पांचवा होता है बहिर्मंडल। ठीक है, क्षोभ मंडल को ट्रोपोस्फेयर बोलते हैं, समताप मंडल को स्ट्रेटोस्फेयर, मध्य मंडल को मेसोस्फेयर, बाह्य मंडल को आयनोस्फीयर और बहिर्मंडल को एक्सोस्फीयर बोलते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं क्षोभ मंडल। सबसे निचली परत को क्षोभ मंडल कहा जाता है। क्षोभ मंडल तेरह किलोमीटर ऊंचाई तक फैली हुई है। क्षोभ मंडल में मौसम संबंधित जानकारियां मिलती है, जैसे ओलावृष्टि, बादलों का बनना, इंद्रधनुष का बनना, मौसम का बदलना, जलवायु में परिवर्तन, ये सब चीज़ों की जानकारी हमें क्षोभ मंडल में मिलती है। अब है हमारा समताप मंडल। समताप मंडल क्षोभ मंडल के ठीक ऊपर वाले परत को समताप मंडल कहते हैं, जो कि 50 किलोमीटर ऊंचाई तक फैली हुई है। समताप मंडल में मौसम संबंधित कोई घटनाएं नहीं होती है, वहाँ का तापमान स्थिर होता है और यह वायुयान चलाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अब है हमारा मध्य मंडल। मध्य मंडल हमारे वायुमंडल का तीसरा परत है मध्य मंडल, जो कि 80 किलोमीटर ऊंचाई तक फैली हुई है। इस मंडल में अंतरिक्ष से आने वाला उल्का पिंड जल के खाक हो जाता है और इस परत में ओजोन परत पाई जाती है, जो हमें सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणें को हमारे पृथ्वी पे आने से रोकती है। ठीक है, उसके ऊपर हमारा मंडल है बाह्य मंडल, इसको आयन मंडल भी कहते हैं। आयन गैस मौजूद होने के कारण इसे आयन मंडल कहा जाता है। बाह्य मंडल जो है वो 80 से 400 किलोमीटर तक के ऊंचाई में फैली हुई है। इस मंडल में अंतरिक्ष से आने वाली उल्कापिंड जलना शुरू हो जाती है और मध्य मंडल में जाकर जल के भस्म हो जाती है। अगला हमारा है बहिर्मंडल, जो कि हमारे वायुमंडल के परत का सबसे अंतिम परत है। बहिर्मंडल के बाद अंतरिक्ष शुरू हो जाता है। बहिर्मंडल बहुत दूर तक फैला हुआ है। बहिर्मंडल में हल्की गैसें पाई जाती है, हीलियम। आज हमने देखा वायुमंडल की परतें। वायुमंडल की पांच परतें होती है। पहला है क्षोभ मंडल, दूसरा समताप मंडल, तीसरा मध्य मंडल, चौथा बाह्य मंडल जिसको कि आयन मंडल भी कहते हैं, पांचवा है बहिर्मंडल। ठीक है, क्षोभ मंडल जो है वो तेरह किलोमीटर तक फैली हुई है, समताप मंडल 50 किलोमीटर ऊंचाई तक फैली हुई है, मध्य मंडल 80 किलोमीटर, बाह्य मंडल 80 से 400 किलोमीटर तक। इससे जो है सीटेट में एक क्वेश्चन तो कंफर्म पूछा जाता है, जो कि एक नंबर हमको दिलाता है। एक मार्क्स तो कंफर्म आएगा इसे सीटेट में। इसमें या तो पूछ देगा वायुमंडल की परतों की सही क्रम लगाइए या नीचे से सही क्रम में सजाइए या ऊपर से सही क्रम में सजाइए, और ऐसे करके क्वेश्चन देता है और उसको आपको सही क्रम में लगाना होता है। तो अगर ऊपर से बोलेगा तो सबसे पहले बहिर्मंडल आएगा, फिर बाह्यमंडल, फिर मध्यमंडल, फिर समताप मंडल और फिर क्षोभ मंडल। अगर नीचे से बोलता है क्रम में सजाने के लिए तो पहला क्षोभ मंडल, दूसरा समताप मंडल, तीसरा मध्य मंडल, चौथा बाह्य मंडल और पांचवा बहिर्मंडल। ऐसे करके हम इसको क्रम में सजा सकते हैं। तो इससे एक नंबर हमको कंफर्म आएगा। आइए अब हम एक क्वेश्चन देखते हैं। वायुमंडल के परत को पृथ्वी से ऊपर की ओर सही क्रम बताएं। ऑप्शन हो जाएगा ये क्रम। इसमें पृथ्वी से ऊपर की ओर जाने में सही क्रम क्या हो जाएगा? तो पृथ्वी से के ऊपर जो होता है वो क्षोभ मंडल होता है, उसके बाद समताप मंडल, मध्य मंडल, बाह्य मंडल और बहिर्मंडल होता है। तो ये हमारा सही क्रम हो जाएगा। ठीक है, हमको पृथ्वी से ऊपर जाना। अगर बोलेगा अंतरिक्ष से नीचे की ओर क्रम में सजाना तो सबसे पहले हो जाएगा बहिर्मंडल, फिर बाह्य मंडल, फिर मध्य मंडल, फिर समताप मंडल, फिर क्षोभ मंडल। तब हमारा आंसर ये हो जाएगा। इसी को दो तरीके से पूछ सकता है, पृथ्वी से ऊपर की ओर सही क्रम में लगा या अंतरिक्ष से नीचे की ओर। तो जब पृथ्वी से ऊपर की ओर बोलेगा तो क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, बाह्य मंडल और बहिर्मंडल आंसर हो जाएगा। अगर अंतरिक्ष से बोलेगा पृथ्वी की ओर आने के लिए सही क्रम बताए तो बहिर्मंडल, बाह्यमंडल, मध्यमंडल, समताप मंडल और क्षोभ मंडल, ये हमारा सही क्रम हो जाएगा। हम आज वायुमंडल के परतों पे चर्चा किए। ये आपको एक नंबर कंफर्म दिलाएगा, एक मार्क्स तो कंफर्म आएगा। ऐसे ही मार्क्स प्राप्त करने के लिए हमसे जुड़े रहे और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।